मुझा जानते हैं कि अमेरिका के राष्ट्रपती के निवाज स्थान का नाम वाइट हाउस है लेकिन कई लोगों का मानना है कि ये एक भूतिया जगे भी है यहां रह चुके कई लोग आत्माओं को महसूस कर चुके हैं तो यह जानते हैं वाइट हाउस के बारे में कुछ दिल्चस्प बाते वाइट हाउस का निर्माण 1792 से 1800 के बीच पूरा हो गया था इसका डिजाइन अमेरिकी आर्किटेक्ट जैम्स होबन ने किया था वाइट हाउस के अंदर कुल 132 कैमरे और इसके साथ साथ 412 दर्वाजे 147 खिडकियां, 28 अंगूठी, 8 सेडियां, 35 बाथरूम और 3 लिफ्ट बनाई गई है वाइट हाउस एक ऐसी जगए है जहां अमेरिका के राष्टपती ने कई इतिहास लिखे है यही वो जगए है जहां अमेरिकी इतिहास के अधिकांश प्रमुक राजनी तिक्षन हुए है लेकिन एक समय लोगों का मानना था कि यहां आत्माव कवास है इस बात की पुष्टी अमेरिकन ओथर जैना बश हैगर ने की उन्होंने बताया वाइट हाउस भूतिया है आपको बता दे वाइट हाउस की रसोई में 140 से अधिक महमानों के लिए खाना बन सकता है अमेरिका के 26 वे राष्ट पती थियोडोरे रोसेल वेल्ट ने साल 1901 में अधिकारिक तोर पर वाइट हाउस को अपना वर्तमान नाम दिया था उन्होंने एक शो को इंटर्व्यू देते हुए बताया जब मैं वाइट हाउस में थी आधी रात को मेरा फोन बजा कैमरे में एक चिमनी थी अचानक शोर सुनाई देने लगा और ये पियानू की आवाज थी पियानू बिल्कुल वैसे ही बज़ रहा था जैसे पुराने जमाने में बज़ता था आपको बता दे अमेरिका के 33 वे राश्टरपती हरी टूमन ने वाइट हाउस में भूत देखा था उन्होंने अपनी पत्नी को लिखे पत्र में कहा मैं वाइट हाउस के एक पुराने कमरे में था रात के चार बजे किसी ने मेरे दरवाजा तीन बार खट खटाया लेकिन ज दोलवे राश्ट्रपती थे 15 अपरेल 1865 में गोली मारकर उनकी हत्या कर दी गई थी कई लोगों का कहना है कि अबराहम लिंकन का भूत येलो रूम में और लिंकन के बैड रूम में देखा है वाइट हाउस में रह चुके कई विदेशी महमानों का कहना है कि उन्होंने प्रसासन के स्टाफ सदस्यों द्वारा वाइट हाउस में उन्हें देखा गया था दोस्तों इस वीडियो में फिलाल इतना ही सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल ऐसी ही इंट्रेस्टिंग वीडियो के लिए